आज बाबरी विध्वंस की बरसी है। उनतीस साल पहले आज ही के दिन यानी 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को कार सेवकों की भीड़ ने बाबरी विध्वंस के विवादित ढांचे को गिराया था। इस दिन अयोध्या में लाखों कार सेवक इकट्ठा होकर सैकड़ों साल से विवाद में चल रहे बाबरी मस्जिद को गिरा दिया था। आपको बता दें कि भाजपा नेता लाल कृष्ण आडवाणी ने राम मंदिर निर्माण के लिए 1990 में आंदोलन शुरू किया था। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे अयोध्या के इतिहास में एक ऐसी तारीख के रूप में दर्ज हो गया है जिसका अलग-अलग समुदायों पर अलग-अलग प्रभाव छोड़ गया है। सुप्रीम कोर्ट ने विवादित ढांचे के सामने सिर्फ भजन कीर्तन करने की इजाज़त दी थी। 5 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे की सुबह से ही कार्यसेवक इकट्ठा होने लगे और 6 दिसंबर को भीड़ उग्र हो गई और बाबरी मस्जिद का विवादित ढांचा गिरा दिया। उस समय लगभग डेढ़ लाख सेवक वहां मौजूद थे। इस बाबरी मस्जिद में उन्नीस सौ उनचास से ही ताला लगा हुआ था, लेकिन 9 नवंबर 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले से ऐतिहासिक विवाद पर विराम लगा दिया। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में अयोध्या में चारों तरफ धूल ही धूल थी। ये मंजर किसी आंधी से कम नहीं था। दूसरी तरफ रामलला की जय जयकार गूंज रही थी। गगनभेदी नारों के आगे आकाश की ऊंचाई भी कम पड़ती दिख रही थी। फिर बाबरी मस्जिद की ऊंचाई भी क्या थी। देखते देखते कार सेवक बाबरी मस्जिद पर चढ़ गए और वो हुआ जो होना नहीं चाहिए था। दो घंटे में वो कुछ हो गया जिसकी उम्मीद आप उस भीड़ को देखकर कर सकते थे। लोगों के हाथों में बल्लम, कुदाल, छेनी, हथौड़े उस ढांचे को ध्वस्त करने का औजार बन गए। ये सब होने में करीब दो घंटे लगे। सेंटर की नरसिंहा राव की सरकार देखती रह गई और इसके बाद लिब्रहान आयोग का गठन हुआ। इस घटना के बाद देश में सांप्रदायिक दंगे भड़क उठे। इन दंगों में 2000 से ज़्यादा लोग मारे गए थे। मामला 28 साल तक कोर्ट में चलता रहा और 30 सितंबर 2021 को सीबीआई कोर्ट ने सभी आरोपियों को सबूत के अभाव में बरी कर दिया। 9 नवंबर 2020 को सुप्रीम कोर्ट ने जमीन के मालिकाना हक को लेकर फैसला दिया। मालिकाना हक मंदिर के पक्ष में सुनाया। मस्जिद के लिए पाँच एकड़ जमीन अलग से देने का आदेश दिया।
और 5 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री मोदी ने अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए भूमि पूजन किया।